नमस्कार, आप livecities देख रहे हैं, मैं हूं जय शुक्ला। बात करेंगे बिहार के राजनीति की और लगातार बिहार की राजनीति की चर्चा इसलिए चल रही है क्योंकि हर रोज कुछ ना कुछ निकलकर सामने आ रहा है। आज हम बात करने जा रहे हैं जदयू के राज्य परिषद की बैठक के बारे में, जो बैठक शनिवार को हुई और इस दौरान नीतीश कुमार ने जदयू के पदाधिकारियों को संबोधित करते हुए वैसे तो कई सारी बातें कही, लेकिन एक बात उन्होंने और कही और वो बात थी NRC के मुद्दे को लेकर। जी हां, नीतीश कुमार ने NRC के मुद्दे को लेकर ठोक बजा के कह दिया कि सब कुछ हो जाएगा, विरोध करना पड़े तो विरोध करेंगे, लेकिन बिहार में NRC नहीं लागू होने देंगे। पूरी खबर विस्तार से सुनिए। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने NRC के मुद्दे पर अपने स्टैंड को एक बार फिर दोहराया है। जेडीयू की राज्य परिषद की बैठक में शनिवार को उन्होंने कहा कि हम बिहार में NRC लागू नहीं होने देंगे। अगर इसे लागू करने की कोशिश की गई तो खुलकर इसका विरोध भी करेंगे। नीतीश कुमार की पार्टी जेडीयू केंद्र और राज्य में बीजेपी के नेतृत्व वाले एनडीए में शामिल है। बीजेपी के कई नेता NRC को पूरे देश में लागू करने की बात करते रहे हैं। ये पहला मौका नहीं है जब नीतीश कुमार ने NRC को बिहार में लागू नहीं होने देने की बात कही हो। जब पूरे देश में सीएए विरोधी प्रदर्शन हो रहे थे तब भी नीतीश कुमार ने ऐसी बात कही थी। विधानसभा में बोलते हुए उन्होंने कहा था कि सीएए का राज्य से कोई लेना देना नहीं है, इस मसले पर जो भी करना है वो संसद में करना है। एनपीआर पर हमने और जानकारी मांगी है और रही बात NRC की, तो इसे बिहार में लागू होने का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। CM Nitish Kumar शनिवार को जदयू के राज्य परिषद की बैठक के पहले दिन पार्टी के पदाधिकारियों को संबोधित कर रहे थे। इस दौरान उन्होंने पार्टी के संबंध में चर्चा करते हुए कहा कि हम समाजवादी सोच के लोग हैं, हमारा एकमात्र लक्ष्य जनता की सेवा करना है। जो वोट दिया और जिन्होंने नहीं दिया, सबके लिए एक जैसा ही काम करना है। मुख्यमंत्री ने बिहार विधानसभा चुनाव 2020 में जदयू को कम सीटें आने पर भी टिप्पणी की। उन्होंने कहा कि एनडीए में सब कुछ पांच माह पहले तय हो जाना चाहिए था, लेकिन कोरोना के कारण समय कम हो गया। इतना कम समय था कि पता ही नहीं चला कि कौन साथ दे रहा है और कौन साथ नहीं दे रहा है। चुनाव प्रचार के समय शाम में जब पार्टी ऑफिस लौट कर आते थे तभी संदेह पैदा हो गया था। वर्ष 2019 में पार्टी का सदस्यता अभियान चला, बूथ स्तर तक कमेटी बनी, ट्रेनिंग दी गई, सबको बुला बुलाकर हमने मुलाकात की, लेकिन फरवरी में जब हमने नेताओं की बैठक की तो हमको शक हो गया था। हमने इतना काम किया, पार्टी के साथी जानते थे, लेकिन चीजें नीचे तक नहीं पहुंच सकी। तो ये सारी बातें नीतीश कुमार ने जदयू के राज्य परिषद की बैठक के दौरान अपने पदाधिकारियों से कही और कई मुद्दों पर उन्होंने बात की, कई मुद्दों पर बिंदुवार ढंग से चर्चा की और ये भी कहा कि चुनाव के समय में ये पता नहीं चला कि कौन दोस्त है और कौन दुश्मन है, और उसका कारण उन्होंने बताया कि ये समय कम मिलने की वजह से हुआ है।
और जो सबसे बड़ी बात नीतीश कुमार ने कही वो NRC के मुद्दे को लेकर कही, बल्कि यूं कह सकते हैं कि नीतीश कुमार ने अपने बयान को दोहराया। लेकिन इस वक्त ये बयान इसलिए बड़ा हो जाता है क्योंकि आप सभी को पता है कि जदयू और बीजेपी के बीच में अरुणाचल प्रदेश में हुए मामले के बाद किस प्रकार से रिश्ते हैं और लगातार इस पर सियासत भी होती रही है। अब ऐसे में नीतीश कुमार का यह बयान दे देना कि चाहे भिड़ना पड़े तो भिड़ जाएंगे, चाहे विरोध करना पड़े तो विरोध करेंगे, लेकिन बिहार में NRC लागू नहीं होने देंगे, बड़ा बयान हो जाता है। आप बने रहें Live Cities के साथ, तमाम खबरें हम आपको देंगे, लेकिन उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें। इसके अलावा आप हमें Twitter पर जरूर फॉलो करें। धन्यवाद।